हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप Bluetooth के ज़रिए आप अपने computer में किस कोई भी फ़ोटो वगैरह कैसे सेंड कर सकते हैं, कैसे रिसीव कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अच्छी तरीके से और पूरे डिटेल से मैंने इस वीडियो में मैं आपने आपको बता रखा है, तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेना। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये Bluetooth आपको ख़रीद लेना है किसी भी दुकान से या फिर अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे भी ये Bluetooth जो है आपको अवेलेबल है। ये 100, 200, 300 या 400 रुपये का भी आ जाएगा। वैसे 200 रुपये का ही आएगा ये। तो आप इसे अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट से या फिर किसी आप अपने आस पड़ोस के स्टोर से या फिर किसी भी दुकान से आप इसे ख़रीद सकते हैं। आप जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटरफेस, ये हमारा फ़ोन से, Bluetooth से और ये लैपटॉप या पीसी से किसी से भी ये कनेक्ट हो जाएगा। तो सिंपली हमें इसको हमें अपने लगाना है पीसी में, या फिर अगर लैपटॉप है, लैपटॉप में तो Bluetooth होता ही है, अगर नहीं भी है तो आप इसे Bluetooth में भी लगा सकते हैं। मैं इसे पीसी में करके दिखाने वाला हूं, तो इसे मैं, क्योंकि मेरे पीसी में Bluetooth नहीं है तो मैंने इसे मार्केट से जो है इसे परचेस किया है। और परचेस करने के बाद ये इस तरीके का इंटरफेस है और मैं इसे सिंपली अपने खोलने के बाद इसे मैं अपने पीसी में लगा दूंगा, जो मेरा कंप्यूटर है। आप इसे कहीं भी लगा सकते हैं, आगे लगाएं या फिर पीछे लगाएं। तो सिंपली मैं इसे अपने इस तरीके का और छोटा सा होता है, इसे मैं अपने जो है वो पीसी में लगा देता हूँ। उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो इस तरीके से मैंने सिंपली इसमें यहाँ पे जो है वो connect कर लिया है। इस तरीके से यहाँ पे, इस तरीके से यहाँ पे ये लाइट जल गई है और मेरे computer में थोड़ी सी आवाज़ एक दिया बस। और जैसे ही मैंने इसे लगाया, यहाँ पे ये Bluetooth का ऑप्शन यहाँ पे आ गया है, Bluetooth डिवाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे send, receive, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन जो है वो आ गए हैं। इसमें सेटिंग भी ओपन करके देख सकते हैं, या फिर आप इसमें अपना Bluetooth माइक, Bluetooth हेडफोन या फिर मतलब Bluetooth माइक, Bluetooth कीबोर्ड कुछ भी एक्स्ट्रा अटैच कर सकते हैं, इसमें कुछ भी connect कर सकते हैं। तो मैं सिंपली इसमें फ़ोन से ट्रांसफ़र करके दिखाने वाला हूँ। तो जैसे कि मैं यहाँ पे कोई भी वीडियोस वगैरह ले लेता हूँ। जैसे ही सिंपली आप उस Bluetooth को आपको डाउनलोड करके और सिंपली इसे connect कर देना है। तो यहाँ पे ये Bluetooth का ऑप्शन ये लग जाएगा। तो सिंपली मेरे को जो सेंड करना होगा या रिसीव करना होगा वो मैं वीडियो फ़ोटो देख लेता हूँ। तो डॉक्यूमेंट्स पे आके मैं इस रिकॉर्डिंग को जो है वो सेंड, तो सिंपली मेरे को इस वीडियो को जो है वो सेंड करनी है।
इन दोनों वीडियोस को अपने मोबाइल फ़ोन पे। और फिर मैं अपने मोबाइल फ़ोन का Bluetooth जो है वो ऑन कर देता हूँ और उसके बाद मैं इसे कर देता हूँ सेंड पे क्लिक। तो जैसे ही मैं इसे सेंड करूँगा तो यहाँ पे आपको Bluetooth डिवाइस का ऑप्शन आ जाता है। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है और ये इस फ़ोन का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करके जैसे मैंने Bluetooth ऑन किया तो ये, ये ऑप्शन ये आ गया। तो सिंपली ऐसे ही आएगा तो आपको सिंपली नेक्स्ट करना है और यहाँ पे ये सेंड का ऑप्शन चला जाएगा और आपको अपने फ़ोन पे सिंपली एक्सेप्ट कर लेना है और ये प्रोसेस सेंड होना शुरू हो जाएगा। तो जिस तरीके से हम किसी भी फ़ोन से या किसी भी डिवाइस से या एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन से Bluetooth के ज़रिए लेते हैं, सिंपली वही प्रोसेस रहता है। तो आप इसी तरीके से आप अपनी फ़ोटो, वीडियो या कोई सॉफ्टवेयर या कुछ भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप अपने फ़ोन से computer में या कंप्यूटर से फ़ोन में सेंड कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया था कि ये Bluetooth का सेंड का ऑप्शन है, ये रिसीव का ऑप्शन है। ठीक इसी तरीके से अगर आप अपने फ़ोन से सेंड करते हैं तो भी आपको रिसीव करने का, computer में रिसीव करने का ऑप्शन यहाँ पे दिखने को मिल जाता है। आप सिंपली सेटिंग ओपन करके यहाँ पे आप अपना Bluetooth ऑन ऑफ जब मन करे तब कर सकते हैं। यहाँ पे देखा, दिखा भी रखा है कि आप इसमें कीबोर्ड, माउस वगैरह वगैरह, इसमें हेडफोन कुछ भी इसमें हम connect कर सकते हैं, यहाँ तक कि एलईडी भी connect कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप भी connect कर लेना। और send receive का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो हो ही चुका है। अगर आपको सेंड करना होगा तो सेंड कर लेना, अगर आपको रिसीव करना होगा तो रिसीव कर लेना। जैसे ही ये मेरा ग्रीन वाला यहाँ तक पूरा हो जाएगा तो सिंपली यहाँ पे फिनिश का ऑप्शन आ जाएगा और ये चीज़, ये वीडियोस जो है ये मेरी उस फ़ोन में सेंड हो जाएगी, या मेरे को लेना होगा तो सिंपली इसमें आ जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाली वीडियो के हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।